Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पे। आज इस वीडियो में हम लोग वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का Part-11 करेंगे। इससे पहले के सभी वीडियोस हमारे चैनल में अवेलेबल हैं। आई होप आप सभी ने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे और अगर अभी भी उनमें से कोई भी वीडियो देखना बाकी है तो उसे आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके बहुत ही ईजीली देख सकते हैं। So now without wasting much time हम अपना आज का ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है a shopkeeper selling cloth and clothing, मतलब एक दुकानदार जो कि कपड़े लत्ते बेचता है उसे क्या कहेंगे। ऑप्शंस की तरफ आ जाते हैं। Option A is dwarf. Dwarf का मतलब होगा बौना, मतलब कोई भी पर्सन, कोई भी प्लांट या एनिमल जो अपने यूजुअल साइज से छोटा रह गया हो उसे बोलते हैं ड्वार्फ, बौना। Option B is draw. Draw का मतलब हो जाएगा अनिर्णित, मतलब कोई भी मैच है, कोई भी आपने देखा होगा क्रिकेट का मैच ही ले लेते हैं फॉर एन एग्जाम्पल, तो जब भी उस मैच में कोई टीम जीत नहीं पाती है तो दोनों के बीच में क्या हो जाता है, दोनों के बीच में ड्रॉ हो जाता है, ये हो जाएगा वो draw. Option C is draper. Draper का मतलब होता है जुलाहा, मतलब ऐसा व्यक्ति या कोई दुकानदार जो कि कपड़ों का, टेक्सटाइल का, फैब्रिक का लेन देन मतलब बेचता हो, उसे बोलते हैं draper. Option D is dynasty. Dynasty आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा, डायनेस्टी का मतलब होता है कोई भी वंश। तो हमने सभी ऑप्शंस देख लिए और यहाँ पे ये हमारा जो क्वेश्चन है और shopkeeper selling cloth and clothing, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी ड्रैपर, मतलब जुलाहा, ऐसा व्यक्ति जो कि टेक्सटाइल, फैब्रिक या क्लोथ वगैरह बेचता हो। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है person fond of delicious food, मतलब ऐसा व्यक्ति जिसे अच्छा खाना खाने का बहुत ज़्यादा शौक हो, जो खाने का बहुत ज़्यादा शौकीन हो, उसे क्या कहेंगे। Option A is epicure. Epicure का मतलब हो जाएगा, अ, ऐसा व्यक्ति जो खाने का बहुत ज़्यादा शौकीन हो। Option B is edible. Edible मतलब खाने योग्य चीज़। Option C is emigrant. Emigrant मतलब प्रवासी। And option D is emissary. Emissary मतलब जासूस या गुप्तचर, जिसे किसी गुप्त मिशन पे भेजा गया हो। तो हमने सभी ऑप्शंस जान लिए और यहाँ पे इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए एपिक्योर, क्योंकि एपिक्योर का मतलब है a person fond of delicious food, ऐसा व्यक्ति जिसे अच्छा खाना खाने का शौकीन हो। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है फॉल्स और मिस्टेकन बिलीफ, मतलब मिसकंसेप्शन या फिर झूठी मान्यताएं, इसे क्या कहेंगे? Option A is feminist. Feminist का मतलब हो जाएगा नारीवादी, ऐसा व्यक्ति जो कि विमेन वेलफेयर के लिए कुछ काम करे उसे बोलते हैं feminist. Option B is fanatic. Fanatic का मतलब हो जाएगा कट्टरवादी। Option C is fallacy. Fallacy का मतलब होगा कोई भी मिसकंसेप्शन, झूठी मान्यताएं या फिर कोई भी भ्रम, इसे बोलते हैं fallacy. And option D is fatal. Fatal मतलब जानलेवा। तो हमने सभी वर्ड्स के मीनिंग जान लिए और यहाँ पे ये जो हमारा क्वेश्चन है फॉल्स और मिस्टेकन बिलीफ मतलब मिसकंसेप्शन, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी फॉलेसी मतलब भ्रम, झूठी मान्यताएं। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है animals that live in flocks, मतलब एक एनिमल, यहाँ पे एनिमल जो है, यहाँ पे एनिमल का मतलब जानवर से नहीं है, यहाँ पे एनिमल का मतलब है ह्यूमन बीइंग, क्योंकि अगर हम टेक्निकल लैंग्वेज में बात करें तो human being is a animal. तो ऐसा एनिमल जो कि झुंड में रहता हो, मतलब जो बहुत ज़्यादा सोशिएबल हो, मिलनसार हो, उसे क्या कहेंगे? ऑप्शंस की ओर चलते हैं। Option A is gobble. Gobble मतलब लालची की तरह खाना, ऐसे खाना जैसे पहली बार वो चीज़ खा रहे हैं, इससे पहले कभी खाई नहीं है, तो बहुत जल्दी जल्दी खाते हैं ना, और आवाज़ भी बहुत करते हैं, इतनी जल्दी जल्दी पूरा समेटते हैं अंदर, तो इसी को बोलते हैं gobble. Option B is gratis. Gratis का मतलब हो जाएगा डन और ऑब्टेन्ड विदाउट पेमेंट, मतलब बिना पेमेंट के कुछ काम कर दिया निशुल्क, उसे बोलते हैं gratis. Option C is gregarious. Gregarious का मतलब हो जाएगा वो एनिमल्स जो कि ग्रुप में रहते हों, मतलब ऐसे लोग जो कि ग्रुप में रहते हों, जो सोशिएबल हो, जो बहुत मिलनसार हो, उन्हें बोलते हैं gregarious. Option D is genocide. Genocide का मतलब हो जाएगा मास्केर, मतलब जो जनसंहार होता है, किसी विशेष धर्म या प्रजाति के लोगों की सामूहिक हत्या कर दी जाए, उसे बोलते हैं जिनोसाइड। तो हमने सभी वर्ड्स के मीनिंग जान लिए और यहाँ पे ये जो हमारा क्वेश्चन है animals that live in flocks, मतलब ऐसे लोग जो कि ग्रुप में रहते हों, मिलनसार हों, सोशिएबल हों, उसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी ग्रेगेरियस। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है द वर्शिप ऑफ आइडल्स और इमेजेस, मतलब मूर्ति पूजन, इसे क्या कहेंगे? ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is illegible. Illegible मतलब इनकैपेबल ऑफ बीइंग रीड, मतलब अपठनीय, जिसे पढ़ा ना जा सके। किसी किसी की राइटिंग इतनी ज़्यादा गंदी होती है कि उसे पढ़ नहीं पाते, तो इसी को बोलते हैं illegible. Option B is illicit. Illicit मतलब अवैध, कानून के खिलाफ। ऑप्शन सी इज इलीगल। अब देखिए इलिसिट और इलीगल दोनों का मीनिंग सेम है, दोनों का ही मीनिंग हो जाएगा अवैध, जो कि कानून के खिलाफ हो।
Option D is idolatry. Idolatry का मतलब हो जाएगा मूर्ति पूजन, किसी आइडल की पूजा करना, एक मूर्ति की पूजा करना। तो हमने सभी वर्ड्स के मीनिंग जान लिए और यहाँ ये जो हमारा क्वेश्चन है द वर्शिप ऑफ आइडल्स और इमेजेस, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी आइडोलेट्री। होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन डिस्कस किए। आई होप आप सभी को ये सारे ही क्वेश्चंस क्लियर होंगे। अगर स्टिल डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ। और अगर अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएगी। Stay tuned with us. Thank you so much. Wish you all the best.